Namaskar, स्वागत है आपका आपके अपने channel health and medicine Hindi में। आज के वीडियो में यानी कि Loss Of Appetite के पार्ट टू में मैं आपको Loss Of Appetite यानी कि भूख न लगने की समस्या का इलाज किस तरह से किया जाता है, घर पर इसकी किस तरह से ट्रीटमेंट की जाती है, प्रोफेशनली किस तरह से ठीक किया जाता है, डॉक्टर से कब बात करनी है, अगर स्थिति को हम नज़रअंदाज करते हैं तो फिर इन फ्यूचर कौन सी कंसिक्वेंसेस हो सकती है, कौन कौन सी साइड इफेक्ट्स हो सकती है, कौन कौन सी प्रॉब्लम्स हो सकती है, उसके बारे में बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले पिछले वीडियो की अपडेट दे देता हूँ। पिछले वीडियो में हमने बात की थी Loss Of Appetite यानी कि भूख न लगने की समस्या क्या है, उसके पीछे कौन कौन से कारण होते हैं, भूख न लगने की समस्या में किस प्रकार के सिम्टम्स दिखाई देते हैं उसके बारे में। वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं Loss Of Appetite यानी कि भूख न लगने की समस्या को किस तरह से ट्रीट किया जाता है, किस तरह से इलाज होता है। भूख न लगने की समस्या को ट्रीट करने के लिए सबसे पहले तो भूख न लगने की समस्या के पीछे कौन-कौन से कारण होते हैं उसे फाइंड किया जाता है। उसके बाद उसके आधार पर इलाज शुरू किया जाता है, जिसमें डॉक्टर सबसे पहले तो आपको आ, कुछ सवाल करेंगे यानी कि आपकी मेडिकल हिस्ट्री लेंगे, जिसके जवाब आपको ऑनेस्टली देना है। तो डॉक्टर उसके आधार पर कुछ नतीजे पर आते हैं। उसके बाद कुछ टेस्ट करवाए जाते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा कॉमन ब्लड टेस्ट और कुछ इमेजिंग टेस्ट होते हैं। एक बार जब रिजल्ट सामने आते हैं तो फिर डॉक्टर्स को पता चलता है कि कौन से कारणों की वजह से, कोई एक या फिर अधिक कारणों की वजह से Loss Of Appetite यानी कि भूख न लगने की समस्या है, तो फिर उसके आधार पर ट्रीटमेंट शुरू की जाती है। देखिए, अगर कोई संक्रमण हुआ है, कुछ ऐसा पता चला कि आपके शरीर में कोई इन्फेक्शन है या फिर कोई अंडरलाइंग मेडिकल कंडीशन है, तो सबसे पहले उस संक्रमण को या फिर जो भी अंडरलाइंग मेडिकल कंडीशन है उसे ट्रीट किया जाता है, जिससे धीरे धीरे के धीरे करके क्या होगा कि वह समस्या ठीक हो जाएगी, संक्रमण ठीक हो जाएगा, जिससे फूड में आपका जो भी इंटरेस्ट है वो वापस आ जाएगा। आपकी भूख बढ़ाने के लिए आपको थोड़े-थोड़े डोज में कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, साइप्रोहेप्टिडीन, मेकास्टेरॉल इत्यादि आपको दिया जाता है। भूख न लगने की वजह से आपको कमज़ोरी और थकान महसूस होगी। वो इसीलिए क्योंकि जब भी आप कम खाना खाते हो या फिर खाना नहीं खाते हो तो जो भी ज़रूरी न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ होती है जो आपको मिलनी चाहिए दिन भर में, वह नहीं मिलेगी, जिसकी वजह से थकान और कमज़ोरी महसूस होगी। उसको ट्रीट करने के लिए, उसको सही करने के लिए डॉक्टर्स इंट्रावेनस रूट यानी कि आईवी रूट के ज़रिए आपको लिक्विड विटामिन्स और मिनरल्स देते हैं। अगर इमोशनल चेंज की वजह से यह प्रॉब्लम है, अगर एंजाइटी, स्ट्रेस, डिप्रेशन, कोई ट्रॉमेटिक इवेंट से आप अगर अभी अभी गुजरे हैं, ऐसी कुछ सिचुएशन की वजह से, ऐसी कुछ प्रॉब्लम की वजह से आपको भूख न लगने की समस्या है, तो फिर मनोचिकित्सक से आपकी मुलाकात करवाई जाती है, कंसल्ट करवाया जाता है, जो कुछ भी वो डॉक्टर आपको पूछते हैं, सवाल करते हैं, उसका अच्छे से आंसर देना है। जो कुछ भी दवाई, जो कुछ भी थेरापीज आपको दी जाती है उसका आपको अच्छे से उसे परफॉर्म करना है। वह कुछ भी चीज़ डॉक्टर आपको बोलते हैं उसे अच्छे से आपको करना है। ऐसी सिचुएशन में जब भी भूख न लगने की समस्या ज़्यादा समय रहती है, जब उसे ट्रीट करने में थोड़ा समय लगता है, तो क्या होता है कि आपकी जो भी ईटिंग हैबिट होती है, जो रेगुलर ईटिंग हैबिट्स होती है, वह ब्रेक हो जाती है, इरेगुलर हो जाती है, जिससे आपको संतुलित आहार लेने में काफ़ी दिक्कतें आती है। ऐसे में डाइटिशियन से बात करके इस प्रकार से डाइट प्लान बनाया जाता है ताकि आपको कम मात्रा में खाना लेकिन अच्छा संतुलित, जिसमें अच्छी मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में protein, carbohydrates, fat, vitamins, minerals सभी कुछ हो, इस प्रकार से आपको एक डाइट प्लान दिया जाता है। अगर मेडिसिन्स के साइड इफेक्ट की वजह से भूख न लगने की समस्या है तो सबसे पहले तो आप कौन सी मेडिसिन्स ले रहे हैं उसके बारे में उसकी हिस्ट्री जानी जाती है, कौन सी आ, कौन से डिजीज़ के अंतर्गत आप वो मेडिसिन ले रहे हैं, कौन से डॉक्टर ने आपको यह मेडिसिन प्रिस्क्राइब की है। जिस किसी भी डॉक्टर ने आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब की है उससे बात करके, उससे सलाह मशवरा करके अगर ज़रूरत नहीं है तो फिर यह मेडिसिन को बंद किया जाता है या फिर आ, उसको उसके डोज को कम किया जाता है ताकि धीरे धीरे करके फूड में आपका इंटरेस्ट वापस आए और भूख न लगने की समस्या सोल्व हो जाए। अगर दांतों से जुड़ी हुई कोई समस्या है, जैसे कि अगर पायोरिया है, कैविटीज़ है, दांत में दर्द है, डेंटल प्रॉब्लम की वजह से अगर आपको भूख न लगने की समस्या है तो फिर डेंटिस्ट से बात करके उससे कंसल्ट करके आपका जो कुछ भी प्रॉब्लम है उसे सोल्व किया जाता है। तो इस तरह से भूख न लगने की समस्या के पीछे कौन से कारण है, एक या फिर अधिक, उसे फाइंड किया जाता है, उसके आधार पर आपकी ट्रीटमेंट की जाती है। अगर फिर भी भूख न लगने की समस्या हल नहीं होती है, उसका कोई सॉल्यूशन नहीं आता है, तो ऐसे केसेस में एडवांस टेस्टिंग और एडवांस ट्रीटमेंट थेरापी का इस्तेमाल किया जाता है, उसका सहारा लेना पड़ सकता है। देखिए, भूख न लगने की समस्या को आप घर पर भी ट्रीट कर सकते हो, उसकी केयर कर सकते हो और उसे प्रिवेंट भी कर सकते हो। देखिए, ज़्यादातर केसेस में ऐसा देखा गया है कि भूख न लगने की समस्या दो से तीन दिन में अपने आप ठीक हो जाती है। घर पर अगर आप कुछ ट्राई करते हो तो ठीक हो जाती है, लेकिन अगर एक हफ्ते से ज़्यादा चलती है तो फिर घर पर कुछ ना करके, अपने आप कुछ भी ट्राई न करके डॉक्टर से बात करनी काफ़ी ज़रूरी हो जाती है। तो घर पर हम किस तरह से इस चीज़ को रोक सकते हैं? सबसे पहले तो ईटिंग रेगुलर मील्स। भूख न लगने की समस्या की वजह से क्या होगा कि आपका स्टमक फुल रहेगा, आपका पेट भारी होगा, जिससे आपको ज़्यादा खाने की इच्छा नहीं होगी। तो आप क्या करोगे, अगर आप रेगुलर बेसिस पर तीन बार खाना खाते हो तो उसे डिवाइड कर दीजिए, छः से आठ बार थोड़ा थोड़ा करके खाइए, जिससे क्या होगा कि एक तो न्यूट्रिशन भी आपको मिलता रहेगा धीरे धीरे करके, और साथ ही साथ आपका स्टमक आपका स्टमक भी भारी नहीं होगा, पेट भी भारी नहीं होगा। तो यह चीज़ इस तरह से धीरे धीरे करके हम सोल्व कर सकते हैं। दूसरा है कंज्यूम लिक्विड मील्स।
आपने नोटिस किया हो कि अगर कभी भी आपको भूख न लगने की समस्या हो, कोई बीमारी की वजह से अगर आप आप बीमार हो और भूख न लगने की समस्या पैदा हुई है, तो ऐसे सिचुएशन में आपको ऐसा खाना खाना पसंद नहीं आता जिसमें आपको थोड़ा थोड़ी मेहनत करनी पड़े, मतलब कि सब्जी रोटी वगैरह कुछ खाने की इच्छा नहीं होती है। तो ऐसे में क्या करते हैं कि लिक्विड मील्स का सहारा लेते हैं, जिसमें सूप, फिर fruit juice, sports drink, protein drink, electrolytes, यह सब चीज़ का आ, हम इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले आपको अपने डाइटिशियन या फिर डॉक्टर से सलाह मशवरा ज़रूर करना है कि भाई यह चीज़ हम खा रहे हैं, लिक्विड मिल्क खा रहे हैं, तो क्या उससे कोई दिक्कत तो नहीं होगी। तो इस तरह से भी आप डेली जो भी कैलोरी रिक्वायरमेंट है वो पूरी कर सकते हो। नंबर तीन है ईटिंग ब्लेंड फूड्स। देखिए, ब्लेंड फूड्स ऐसे होते हैं जो सॉफ्ट होते हैं, उसमें प्रोटीन की मात्रा थोड़ी बहुत होती है लेकिन फाइबर्स नहीं होते, और यह सॉफ्ट होने की वजह से जब भी आप खा खाते हो उसे तो आपके पेट में इरिटेशन नहीं होता, एसिडिटी की समस्या नहीं होती। उसमें ज़्यादातर डेयरी प्रोडक्ट्स का समावेश होता है, साथ ही साथ अनसीजन मीट, ब्रेड, पोटैटोज, कुछ वेजिस, इसका इस्तेमाल आप ऐसे सिचुएशन में कर सकते हो जहां पर आपको खाना खाने की बिल्कुल इच्छा नहीं हो रही है। नंबर चार है ईटिंग न्यूट्रिशियस फूड। देखिए, न्यूट्रिशियस फूड का मतलब है कि ऐसा फूड जिसमें आपको, अगर आप उसे थोड़ी भी मात्रा में खाते हो तो आपका जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है न्यूट्रिशन की, चाहे प्रोटीन हो, कार्बोहाइड्रेट हो, फैट हो, विटामिन, मिनरल्स, यह सब चीज़ पूरी हो जाए। तो ऐसा फूड खाना है, भले ही कम खाए, लेकिन जिससे क्या होगा कि आपकी जो भी सभी रिक्वायरमेंट है, आपके शरीर को जो कुछ भी चाहिए वो उसमें से मिल जाए। नंबर पाँच है eating with family and friends. देखिए, वैसे तो जब भी बीमार होते हो, खाना खाने की इच्छा नहीं होती है, तो फिर आपको अकेले में ही रहना पसंद होता है। ज़्यादातर केसेस में ऐसा देखा गया है, आपको बेड पर पड़े रहने की इच्छा होती है, लेकिन आप ट्राई कर सकते हो। जब भी खाना खाने का समय हो, आप अपनी फैमिली के साथ खाना खाइए, अपने फ्रेंड्स को फ्रेंड से बात कीजिए, उसे घर पर बुलाइए या फिर आप उसके घर पर जाए, कुछ भी करिए। लेकिन अगर आप गैदरिंग करते हो, उस प्रकार से खाना खाते हो, तो क्या होगा कि आपका थोड़ा जो भी माइंड वहाँ पर है वह डाइवर्ट हो जाएगा, जिससे क्या होगा कि थोड़ी आपकी भूख खुलेगी, आप थोड़ा खाओगे और धीरे धीरे करके यह समस्या भी दूर हो सकती है। अब बात करते हैं भूख न लगने की समस्या की स्थिति में डॉक्टर से हमें कब बात करनी है। सबसे पहले तो अगर छः से सात दिन में प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है, एक हफ्ते से ज़्यादा चलती है, तो ऐसे केसेस में आपको तुरंत ही डॉक्टर से बात करनी है। जब भी भूख न लगने की समस्या हो तो उसके साथ साथ अगर आपका वजन, आपका वेट लगातार कम होता जा रहा है, आपको कमज़ोरी महसूस हो रही है, थकान महसूस हो रही है, आपका जी मचल रहा है, उल्टी जैसा लग रहा है, आपके हार्ट बीट बहुत ही फास्ट जा रहे हैं, आपको आ, कुछ मतलब अच्छा नहीं लगता है, जब भी आप सोने की ट्राई करते हो तो अच्छे से सो नहीं पाते हो, ऐसी कोई भी सिचुएशन आती है जहां पर आप अपने आप को संतुलित महसूस नहीं करते हो, अपने आप को सेफ महसूस नहीं करते हो, तो ऐसी सिचुएशन में आपको बिना देरी किए डॉक्टर से बात करनी काफ़ी ज़रूरी हो जाती है। अब बात करते हैं कि भूख न लगने की समस्या अगर लंबे समय के लिए रहती है, आप उसे नज़रअंदाज करते हो, डॉक्टर से बात नहीं करते हो, सही समय पर उसका इलाज नहीं करवाते हो, तो फिर कौन कौन सी साइड इफ़ेक्ट्स होगी। सबसे पहले तो malnutrition, मतलब कि आपके शरीर को जो कुछ भी रिक्वायरमेंट है न्यूट्रिशन की, जो कुछ भी रिक्वायरमेंट है प्रोटीन की, कार्बोहाइड्रेट की, फैट की, विटामिन्स की, मिनरल्स की, वह पूरी नहीं होगी, जिसकी वजह से थकान, कमज़ोरी महसूस होगी, चक्कर जैसा आएगा और malnutrition की जो समस्या है वह हो जाएगी। इसके अलावा जब भी पर्याप्त मात्रा में कैलोरीज आपके शरीर में नहीं होती, कैलोरीज इंटेक नहीं होता, जिससे आपको क्या होगा कि आपकी बॉडी कमज़ोर होती जाएगी, आपकी इम्यून सिस्टम कमज़ोर होती जाएगी। ज़्यादातर केसेस में कुछ बीमारी के चलते ही भूख न लगने की समस्या होती है। अगर एक एग्जाम्पल की बात करूँ तो कोविड नाइन्टीन, कोरोना में जब भी स्वाद सुगंध चले गए थे, जिससे भी संक्रमण हुआ था, तो भूख न लगने की समस्या हुई थी। भूख लगती थी लेकिन स्वाद सुगंध की वजह से न आने की वजह से खाना नहीं खा रहे, तो उसमें क्या होगा कि आपकी, अगर आपके शरीर को अच्छे से न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो फिर आपकी इम्यून सिस्टम कमज़ोर होती जाएगी और जो वायरसेस के सामने, बैक्टीरिया के सामने जो लड़ने की क्षमता है वह धीरे धीरे करके कम हो जाएगी और संक्रमण और ज़्यादा बढ़ सकता है और यह लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकता है। तो अगर भूख न लगने की समस्या है, अगर दो तीन दिन में अच्छा नहीं होता है, लंबे समय के लिए चलता है और कुछ भी प्रॉब्लम होती है, तो फिर डॉक्टर से आपको बात करनी ज़रूरी होती है और सही समय पर उसका इलाज भी करना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो यह थी जानकारी भूख न लगने की समस्या का इलाज किस तरह से किया जाता है, घर पर हम उसे किस तरह से ट्रीट कर सकते हैं, डॉक्टर से कब बात करनी है और अगर हम डॉक्टर से बात नहीं करते हैं, लंबे समय के लिए यह चीज़ रहती है, तो फिर कौन कौन सी साइड इफ़ेक्ट्स हो सकती है उसके बारे में। तो फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।